ये हमारे पास Lumbar Spine की MRI और इसमें Disc Bulge शो हो रहा है। ये हमारा Sagittal view जो कि साइड से लिया जाता है और ये होता है हमारा Axial view जो कि ऊपर से लिया जाता है। और दोनों व्यूज़ को प्रॉपर स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जब भी slipped disc की बात होती है, क्योंकि इसमें हमें डिस्क कहाँ से निकली है वो पता लगता है और कौन सी नर्व को टच कर रही है वो पता लगता है। पर एक व्यू से नहीं, दोनों को व्यूज़ को स्टडी प्रॉपर करना पड़ता है। Hello and welcome to 132nd episode of low back pain series. I am doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे two views of slip disc. अब इसमें MRI, two views of MRI क्यों ज़रूरी होते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले हम Sagittal view में, जो कि नॉर्मली हमारी स्पाइन को शो करता है। पूरी स्पाइन इसमें वर्टिब्रा टू वर्टिब्रा दिखती है। और ये व्यू कैसे लिया जाता है, ये होता है Sagittal view, इस तरह से। ये हमारा MRI इस तरह से लंबा व्यू लिया जाता है। मान लीजिए स्पाइन है और इसको ऐसे घुमा घुमा के इसके व्यूज आते हैं। अब मान लीजिए जब हमारी Disc Bulge होती है, कई बार इस व्यू की जो प्रॉब्लम क्या है, जब वो ऐसे घूम घूम के हम MRI को देखते हैं तो जो इस तरफ से हम देख रहे हैं, मान लीजिए इस तरफ से आपको लगेगा डिस्क जो है वो बिल्कुल बाहर जो है वो कम है। जब थोड़ा ऐसे घूमता है तो लगता है डिस्क और बाहर आ गई है। ऐसे करने पे ऐसा लगता है बिल्कुल नर्व को टच ही कर रही है। तो इस व्यू में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। प्रॉब्लम इन द सेंस कि हमें पता नहीं लगता प्रॉपर के जो डिस्क निकली है वो कितने डिग्री की, कितने ग्रेड की निकली हुई है, क्योंकि सेंटर पोर्शन आते आते, अब इसमें मैं आपको समझाता हूँ, इस तरह से MRI आप देख रहे हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे हमारा L5-S1 का Disc Bulge है। अब L5-S1 का जो Disc Bulge है उसके, अब ये व्यू में आपको लगेगा जैसे बिल्कुल साथ में टच कर रहा है। थोड़ा सा पहला व्यू देखेंगे तो लगेगा इसमें तो काफी जगह है, उससे पहले जाएंगे तो लगेगा और भी बड़ी जगह है। और ये व्यू देखिए, यहाँ पे आपको लगेगा बिल्कुल टच ही कर चुकी है और बिल्कुल नर्व को बहुत ज्यादा प्रेस कर रही होगी। तो इसी तरह से ये प्रॉब्लम आती है इस Sagittal view की MRI में। तो मोस्टली जो 90% पेशेंट्स हैं या हमारे कई बार ऑर्थोपेडिशियन भी हैं, तो इस तरह से Sagittal view लगा के आपको दिखाते हैं कि देखिए आपका Disc Bulge तो बहुत ज़्यादा बाहर है, इसमें हमें तो सर्जरी करना पड़ेगा। तो पेशेंट भी घबरा जाता है कि इतना ज़्यादा Disc Bulge बाहर है। और कई बार क्या होता है, Sagittal view में कुछ भी नहीं आता। MRI में Sagittal view, कई ऐसे हमने MRI देखे हैं Sagittal view में कुछ नहीं आता, पर जब हम उसका Axial view देखते हैं तो उसमें जो Disc Bulge का पोर्शन होता है वो बहुत बड़ा होता है और वो फोरामिनल स्टेनोसिस भी कर रहा होता है। तो फोरामिनल स्टेनोसिस जब कर रहा होता है या कैनाल स्टेनोसिस कर रहा होता है तो वो Axial view में काफ़ी अच्छे से पता लगता है। अब आपको पता लग गया है इस व्यू में कि L5-S1 जो है हमारा Disc Bulge है। अब इसी को सेम Axial view में देखेंगे। तो नेक्स्ट अब हमारा आता है Axial view. अब Axial view कैसे लिया जाता है, इस तरह से ऊपर से इस तरह से MRI होती है। अब देखिए इसमें जो MRI होगी उसको डिफरेंट डिफरेंट इस तरह से रोटेट करके नहीं देखा जाता, वो सीधा एक व्यू लिया जाता है और पूरा जो L5-S1 आपके जितने भी वर्टिब्रा Lumbar Spine के हैं वो सारे हमारे दिखाई दिए जाते हैं। ये ऊपर से मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, हेड का MRI नहीं लिया जाएगा, ये यहाँ से Lumbar Spine का लिया जाता है और वो भी Axial view में। तो Axial view में यहाँ से लेके यहाँ तक आपको सारे वर्टिब्रा ऊपर से डायरेक्शन पता लग जाएगी किस तरह से, वो मैं आपको MRI में शो करता हूँ।
अब वहाँ से हमें क्या क्या चीज़ें दिखेंगी वो आपको पता लग जाएगा। यहाँ पे हमारा ये है हमारा L5-S1 वाला एरिया जहाँ से हमें डिस्क जो है वो बल्ज हुआ था। तो जब हम Axial view देखते हैं तो उसमें हमें प्रॉपर पोजीशनिंग पता लगती है कि डिस्क कौन सी जगह से निकली है, सेंटर से निकली है, पैरासेंट्रल Disc Bulge है या हमारा डिफ्यूज है, सरकमफ्रेंशियल है, लेफ्ट साइड है, राइट साइड है, वो सारा पता लगता है। अब देखिए यहाँ पे आपको पता है ये सेंट्रल कैनाल दिख रही है, ये हमारी वर्टिब्रल बॉडी है और ये हमारी डिस्क, ये है हमारी डिस्क जो है, ये पूरा जो डिस्क का पोर्शन है ब्लैक हो चुकी है, ऑलरेडी डीजनरेटेड है। इधर वाली ग्रेश वाइट है तो ये इसमें अभी वाटर स्टोर है, तो इस तरह से हमें लगता है। अब देखिए इसकी सेंटर कैनाल और ये जो फोरामिनल नर्व रूट्स हैं, ये फोरामिनल कैनाल है, ये बिल्कुल हमारी खुली हुई है। तो अब हमें मान लीजिए ये वाला L5-S1 है Sagittal वाला, इसमें आपको पता नहीं लगेगा कि ये लेफ्ट को जा रहा है राइट को जा रहा है। अब इसमें प्रॉपर पता लग रहा है कि ये लेफ्ट वाली को टाइट कर रहा है, इसको हम राइट मान लेते हैं, इसको लेफ्ट मान लेते हैं। तो ये पता लग रहा है कि लेफ्ट न्यूरल फोरामिनल स्टेनोसिस ने बहुत ज़्यादा कर दिया है, जिसकी वजह से पेशेंट को जो प्रॉब्लम होगी वो ज़्यादा लेफ्ट साइड होगी। अब कई बार लेफ्ट इधर भी हो सकता है, राइट इधर भी हो सकता है, पर आपने पेशेंट के जो सिम्टम्स हैं वो जानने ज़रूर हैं, क्योंकि कई बार पता नहीं लगता। तो ये राइट वाला फिर भी कैनाल में जगह है थोड़ी सी, पर लेफ्ट वाला जो फोरामिनल कैनाल है वो बिल्कुल ही ज़्यादा सिकुड़ चुका है, बिल्कुल स्टेनोसिस हो चुका है, टाइट हो चुका है। ये नैरो कैनाल जो है इसने प्रॉब्लम की हुई है। अब देखिए अगर हम Sagittal view सिर्फ देख लेते तो उसमें हमें नहीं पता लग सकता था कि कितना डिग्री का है और कौन सी साइड पे निकला हुआ है, जबकि Axial view में हमें प्रॉपर पता लग रहा है। कई बार ऐसा भी होता है कि पेशेंट को जो प्रॉब्लम होती है वो MRI के Sagittal view में बिल्कुल भी नहीं दिखाई देती, पर Axial view देखते हैं तो उसमें काफ़ी बड़ा उसको जो Disc Bulge हुआ होता है या एनुलर टीयर हुआ होता है। तो ये व्यू देखना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी होता है। इस व्यू में हमें प्रॉपर पता लग जाता है कि सेंट्रल कैनाल कहाँ प्लेस है और डिस्क कहाँ से स्लिप की हुई है, कितने डिग्री की है, और अगर स्टेनोसिस उसकी एक टांग में पेन जा रहा है या एक लेग में सिम्टम आ रहे हैं पेशेंट के तो वो क्यों आ रहे हैं। ये थी इंपॉर्टेंस MRI में हमारे दोनों व्यूज़ को चेक करने की। ये आपने ज़रूर चेक करना है। काफ़ी पेशेंट ने मेरा जो पहला वीडियो है MRI kaise देखना है वो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाया और काफ़ी पेशेंट जो उन्होंने एजुकेशन वहाँ से ली है और काफ़ी लोगों को MRI देखना भी आ गया है।
रिपोर्ट पढ़ना कैसे है वो भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, दोनों के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। प्लस ये वाला जो वीडियो है, इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि पेशेंट जो है ये अपना MRI देख के जब देखता है Disc Bulge हुआ है तो काफ़ी घबरा जाता है। अब उससे उसकी एजुकेशन थोड़ी, उसकी नॉलेज और इम्प्रूव होगी और वो घबराएगा नहीं। तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। वह परफेक्ट सपोर्ट के सारे प्रोडक्ट Sukoon Physical Therapy की वेबसाइट पे जाके डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हैं। Back support pillow, cervical pillow या नी एक्सरसाइज के लिए जितने एक्सरसाइज प्रोडक्ट्स हैं वो सभी आप अपने हिसाब से इसको ऑर्डर कर सकते हैं।
तो वैसे तो रेडियोलॉजिस्ट जो हैं वो एक्सपर्ट होते हैं सारे MRI स्टडी में और उनकी जो रिपोर्ट होती है वो बेस्ट होती है, पर हमें फिर भी साथ में अपनी फिल्म और अपने जो पेशेंट्स हैं उसके जो सिम्टम्स हैं वो मैच ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि हर रिपोर्ट के नीचे लिखा होता है तो प्लीज़ कोरिलेट क्लिनिकली और इवेल्युएट क्लिनिकली, यानी कि जो हमने रिपोर्ट बनाई है रेडियोलॉजिस्ट ने, वो कहते हैं कि अपने पेशेंट के साथ उसके सिम्टम या उसकी जो MRI फिल्म है वो चेक ज़रूर करिए कि जो रिपोर्ट है और वो, अ, सिम्टम्स वो मैच कर रहे हों, तो ये ज़रूरी होता है। तो वैसे तो रेडियोलॉजिस्ट जो होते हैं वही एक्सपर्ट होते हैं, उनकी रिपोर्ट जो होती है उसको देख के भी हम काफ़ी कुछ जो है वो गाइडेंस मिलती है, जो भी स्पेशली हमारे slipped disc के केस में। और अगर आप शॉर्ट्स वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका भी हमारा एक चैनल है Sukoon Physical Therapy Shorts, उसको भी जाके सब्सक्राइब कीजिए। उस पर हम शॉर्ट वीडियो थोड़े टाइम में ज़्यादा नॉलेज देने की कोशिश करते हैं, वहाँ जाके भी उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, उसकी वीडियोज़ भी चेक करिए। और साथ ही साथ अगर लो बैक पेन के रिलेटेड कोई भी आपको प्रोडक्ट चाहिए तो हमारी Sukoon Physical Therapy dot com website पे जाके उसको ऑर्डर कर सकते हैं। कॉम्बोज प्रोडक्ट भी हैं और नी के रिलेटेड जितने प्रोडक्ट हैं, एक्सरसाइज प्रोडक्ट वो भी हैं, दोनों जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.